Hello everyone, welcome to the online session of AZAD HIGH SCHOOL. आज हम करेंगे क्लास सेवेंथ की इंग्लिश ग्रामर का चैप्टर नंबर टेन, जिसका नाम है Transitive and Intransitive Verbs। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। Transitive verbs होते क्या हैं? सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि जो वर्ब होते हैं वो बताते हैं किसी भी सेंटेंस में कि जो नाउन है, सब्जेक्ट है, वो क्या कर रहा है, ठीक है, और जो रिसीवर है वो क्या हो रहा है उसके साथ। Transitive वर्ब वो Transitive, सॉरी, Transitive वर्ब वो वर्ब होते हैं जिसमें जो वर्ब होता है वो किसके बारे में बता रहा हो, ऑब्जेक्ट के बारे में। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे दिया है Alex takes the metro to the college, क्या लेती है वो, मेट्रो, तो ये ऑब्जेक्ट के बारे में बता रहा है। तो यहाँ पे जो टेक्स आ गया वो क्या है आपका, Transitive वर्ब। ठीक है, दूसरे में आई अंडरस्टूड हर रिक्वायरमेंट, क्या उसको अंडरस्टूड है, उसकी रिक्वायरमेंट को, यानी कि ये क्या बता रहा है हमें, ऑब्जेक्ट के बारे में बता रहा है। तो ऐसे वर्ब जो हमें ऑब्जेक्ट के बारे में बताते हैं वो क्या कहलाते हैं आपके, Transitive वर्ब। और इसमें हमेशा जो होता है आपका ऑब्जेक्ट लिखा होता है। Intransitive वर्ब जो ऑब्जेक्ट के बारे में ब-, ना बताएं, जैसे कि इसमें कभी-कभी वर्ब जो सेंटेंस होते हैं उसमें ऑब्जेक्ट लिखा होता है और कभी नहीं लिखा होता है, और जो हमारा वर्ब होता है वो हमें ऑब्जेक्ट के बारे में नहीं बताता है। जैसे कि पारुल रन फास्ट, ठीक है, वो कैसे भागती है, फास्ट भागती है, लेकिन यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट ही नहीं है। ठीक है, फास्ट तो क्या है, एक एडजेक्टिव है, तो इसीलिए यहाँ पे कभी-कभी ऑब्जेक्ट नहीं होता है। सेकंड में आप देख सकते हैं some water fell on my shirt, ठीक है, फेल क्या गिरा, शर्ट थोड़ा ना गिरी है, शर्ट मेरा ऑब्जेक्ट है पर शर्ट थोड़ा ना गिरा है, क्या गिरा है, वाटर, यानी कि ये हमें जो वर्ब है फेल, ये मुझे ऑब्जेक्ट के बारे में नहीं बता रहा है। तो यहाँ पे ये जो वर्ब है फेल वो क्या कहलाएगा आपका, Intransitive वर्ब। ठीक है, तो आपको डिफरेंस पता चला Transitive और Intransitive वर्ब्स में। यहाँ पे आपको और भी बहुत सारे एग्जाम्पल दिए हैं, जैसे कि एक वर्ब को हम Transitive और Intransitive दोनों की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, पर इसमें डिफरेंस क्या है आइए देखते हैं। जैसे कि एट है, एट एक वर्ब है जो दोनों सेंटेंस में दिया। जब हम उसको ट्रांजिटिवली लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, हीना एट एन एप्पल, उसने क्या खाया, एप्पल खाया। तो एप्पल क्या है, ऑब्जेक्ट है, तो ये ऑब्जेक्ट को सेटिस्फाई कर रहा है। बट सेकंड में लिखा है Heena ate on time, Heena time पर खाती है। अब यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट ही नहीं है, जस्ट यहाँ पे टाइम क्या बताया, एक तरह की प्रीपोजिशन बताई है आपको कि टाइम पर खाती है, टाइम पे खाना खा रही है वो। ठीक है, तो नो ऑब्जेक्ट, तो ये किस तरह का वर्ब कहलाया, Intransitive वर्ब। ठीक है, आइए अब करते हैं अपनी first exercise. Underline the verb and write whether the verbs in the following sentences are used transitively or intransitively. Sentences में आपने वर्ब को अंडरलाइन करना और फिर बताना है ये Transitive है या Intransitive है। Number one, the soldier fought the enemy. किससे लड़े? एनिमी से लड़े। तो यहाँ पे फॉट आपका वर्ब है, इसको अंडरलाइन करेंगे और ये है transitive verb. Number two, the gun shot killed the man. किसको मारा? मैन को मारा। तो ये भी क्या कर रहा है? ऑब्जेक्ट को सेटिस्फाई कर रहा है। तो किल्ड को अंडरलाइन करेंगे और ये क्या है? Transitive वर्ब है। Number third, the soldiers fought bravely. अब यहाँ पे ब्रेवली क्या है? एक एडजेक्टिव आ गया है आपका, ठीक है, या एडवर्ब कह सकते हैं, एडवर्ब आ गया है आपका। तो अब ये यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, ये ऑब्जेक्ट को सेटिस्फाई नहीं कर रहा, तो आपने क्या करना है, यहाँ पे फॉट को अंडरलाइन करना है और लिखना है आगे Intransitive, ठीक है। इसी तरीके से बाकी हम करते हैं। फोर्थ में आपने ड्रोव को अंडरलाइन करना है और ये है Transitive. फिफ्थ में आपने लाफ्ड को अंडरलाइन करना है और ये है Intransitive. सिक्स्थ में आपने ब्लू को अंडरलाइन करना है, ये है Intransitive. सेवेंथ में आपने किल्ड को अंडरलाइन करना है, ये है Transitive. एट्थ में आपने शाइन्स को अंडरलाइन करना है, ये है Intransitive. नाइन्थ में आपने ग्रू को अंडरलाइन करना है, ये है Intransitive. और टेंथ में आपने फ्लाई को अंडरलाइन करना है और ये भी क्या है? Intransitive. ओके, अब नीचे आपको बताया है most transitive verbs usually have one object. जितने भी Transitive वर्ब होते हैं उनका एक ना एक ऑब्जेक्ट होता है। कभी-कभी दो भी ऑब्जेक्ट होते हैं जिसमें जो वर्ब होता है वो एक के ऊपर इनडायरेक्टली बताता है और दूसरे के ऊपर इनडायरेक्टली बताता है, ठीक है। तो जो ऑब्जेक्ट डायरेक्टली रिसीव करता है किसी भी वर्ब के एक्शन को, उसमें क्या लिखते हैं हम, मतलब कि वो क्या बताता है कि वो वर्ब क्या कर रहा है, what, what आता है, मतलब कि वो वर्ब जो है वो बताता है ऑब्जेक्ट को कि वो क्या करता है। एग्जाम्पल लेके हम समझते हैं। जैसे यहाँ पे आपको फर्स्ट एग्जाम्पल दिया है, the man wrote the book. क्या लिखा उसने? बुक लिखी। तो ये बता रहा है ना ऑब्जेक्ट का कि क्या है, ठीक है। तो क्या है ये, फिर रोट आपका बुक, रोट दी बुक। अब कभी-कभी एक सेंटेंस में अगर दो आपके ऑब्जेक्टिव आ गए, फॉर एग्जाम्पल जो नीचे वाला है, the teacher gave him a prize. अब यहाँ पे आपके दो ऑब्जेक्टिव है, पहला प्राइज और दूसरा हिम, ठीक है, दो मिले ऑब्जेक्टिव। अब जब ये बता रहा है कि उसे क्या मिला, प्राइज मिला, तो ये जो प्राइज है वो क्या है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, ठीक है। और किसको मिला, हिम, यानी कि एक लड़के को मिला, तो ये हिम क्या बन गया, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट।
ठीक है, तो यहाँ पे बताया गया है जो Transitive वर्ब होता है वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दो दो वर्ब को सेटिस्फाई करता है। ठीक है, जिसको डायरेक्टली करता है वो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो जाता है, जिसको इनडायरेक्टली करता है वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो जाता है। इसी को देखते हुए हम करेंगे अपनी exercise B. Pick out the verb and the direct object and the indirect object in the following sentences and write them in the table below. एक सेंटेंस में से मैंने वर्ब भी लिखना है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट भी लिखना है और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट भी लिखना है। जैसे नीचे आपको टेबल बना हुआ है। तो फर्स्ट सेंटेंस में है मेरा वर्ब बॉट की खरीदा। क्या खरीदा? कपड़े। तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट में क्या लिखूंगी मैं? क्लोथ्स। किसके लिए खरीदे? हिम के लिए। तो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट में क्या आ जाएगा? हिम। ठीक है। नंबर टू, वर्ब है रोट। क्या लिखा? लेटर लिखा। तो डायरेक्ट में हम लिखेंगे अ लेटर और इनडायरेक्ट में आ जाएगा हर। इसी तरीके से बाकी करेंगे। थर्ड में आपका आएगा वर्ब गेव, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो जाएगा अ ट्रीट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो जाएंगे his friends. Fourth में आएगा आपका ऑफर्ड, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो जाएगा अ रेस और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो जाएगा हर मेड। फिफ्थ में वर्ब आएगा अवॉर्डेड, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा अ स्कॉलरशिप और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा दी विनर। सिक्स्थ में आएगा टीचर्स, ठीक है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो जाएगा गोल्फ और इनडायरेक्ट में आएगा मी। सेवेंथ में वर्ब है गेव, डायरेक्ट में आएगा सम पॉकेट मनी और इनडायरेक्ट में आएगा हिम। एट्थ में वर्ब है टोल्ड, डायरेक्ट में आएगा अ सीक्रेट और इनडायरेक्ट में आएगा मी। सेवेंथ में, सॉरी, नाइन्थ में आपका वर्ब है पास, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट में आएगा दी सॉल्ट और इनडायरेक्ट में आएगा मी। टेंथ में आपका जो वर्ब है वो है टेल, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट में आप लिखेंगे the way to the mall और इनडायरेक्ट में आएगा मी। ठीक है, इस तरीके से आपने ये टेबल फिल करना है। तो यहाँ पे आपका ये चैप्टर ख़त्म होता है। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए इसे लाइक ज़रूर करें। Thank you.